नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल swats Passion पे welcome है। आज जिस वीडियो को मैं लेकर के आई हूँ वो वीडियो है k s Singh का, kumar Suresh Singh, जो कि अपने आप में वेल रेनाउंड anthropologist हैं। इन्होंने एंथ्रोपोलॉजी के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा काम किया है और आप देखेंगे जब इनके कंट्रीब्यूशन को ना, तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि इन्होंने कितनी मेहनत की है, कितना एकेडमिक अपना स्ट्रॉन्ग करते हुए और भारत के कई क्षेत्रों में इन्होंने अपना इम्पोर्टेंट योगदान दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। kumar Suresh Singh, जो कि राजस्थान असिस्टेंट प्रोफेसरशिप में ये एक थिंकर के रूप में इनका सिलेबस में ऐड किया गया है, तो वो हमको पढ़ना ज़रूरी है और उनके कंट्रीब्यूशंस को हम देखेंगे। और फर्दर अगर आपको इनके बारे में और डिटेल चाहिए होगा तो आप इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, पर एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है मैं उसे यहाँ पर इनकलकेट करने की कोशिश की हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। और आप सबसे यही उम्मीद है कि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट तो ज़रूर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वाला वीडियो, kumar Suresh Singh. अ, सबसे पहले हम इनके सारे कंट्रीब्यूशंस को देखते हैं। तो <clears throat> सबसे पहले इनको देखते हैं कि kumar Suresh Singh इनका बॉर्न कब हुआ। तो ये 15 मार्च 1935 Munger, actually he was belong to Bihar state, तो मुंगेर में इनका जन्म होता है 1935 में और इनकी जो मृत्यु हुई है वो 2006 न्यू दिल्ली में हुई है, साकेत में। और इनका बेसिक जो एजुकेशन रहा है वो पटना यूनिवर्सिटी से रहा है। इन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे, बुक्स पे, रिसर्च पेपर, इनके बहुत एकेडमिक कंट्रीब्यूशन है। तो मैं वन बाय वन बताते चल रही हूँ। people of India, ये कोई एक बुक नहीं है, ये people of India एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था, इसके बारे में मैंने डिटेल आगे बताया है। तो ये people of India से जुड़े हुए हैं। 2002 द शेड्यूल्ड ट्राइब इनकी एक बुक है, 1997 में आती है। Birsa movement and his movement, Birsa Munda and in and his movement, the one of the most most important book of K S Singh. तो ये बुक एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। इन्होंने बिरसा मुंडा पे बहुत काम किया है। बिरसा मुंडा द्वारा जो आंदोलन चले चलाए गए थे उस पे इन्होंने बहुत सारा काम किया है, तो इनका इसी पे ये किताब ही है। Tribal society in India and anthropo historical perspective, language and script 1993 में पब्लिश हुआ। Diversity identity and linkages exploration in historical ethnography, ये एक बुक है। एक बुक है हरियाणा, ठीक है। Basically this volume is a part of people of India project. जो people of India का जो प्रोजेक्ट हुआ था उसका ये एक हिस्सा है। हरियाणा 1994 में आया है ये। आपको जब मैं people of India के बारे में बताऊंगी तब आपका क्लियर हो जाएगा कॉन्सेप्ट कि आखिर क्या है। नेक्स्ट है इनकी जो बुक है antiquity to modernity in tribal India, continuity and change among Indian tribes, anthropology development and nation building 1987, the Indian famine 1967। ये 1967 में जो एक इंडिया में फेमाइन आया था उस पर इन्होंने लिखा है। ये बुक पब्लिश हुई है 1975 में। एथनिसिटी आइडेंटिटी एंड डेवलपमेंट, ये एक इम्पॉर्टेंट बुक है, 1990s में ये बुक आई है। नेक्स्ट आगे हम इनका थोड़ा सा और अकेडमिक, मतलब इनका जो कंट्रीब्यूशन है, इनका जो लाइफ स्केच है उसको हम देखेंगे। तो history student of Patna university, actually ये इतिहास के विद्यार्थी रहे हैं, ठीक है, हिस्ट्री स्टूडेंट रहे हैं। कहाँ से? पटना यूनिवर्सिटी से। और बाद में इन्होंने सिविल सर्विसेज ज्वाइन कर लिया, मतलब he was selected an I as a I S officer. I S officer की तरह ये 1958 में सेलेक्ट होते हैं। और धीरे धीरे पर इनका रुझान जो है ना वो ट्राइबल स्टडीज़ की तरफ ज़्यादा होने लगता है। मतलब जब वो काम कर रहे होते हैं फील्ड में तो उनका जो वर्क प्लेस है वो ट्राइबल सोसाइटीज़ के बहुत नज़दीक रहा। जैसे इन्होंने हो जनजाति में शुरू में हो जनजाति पे इन्होंने काम किया, क्योंकि वहीं इनका ज्वाइनिंग ही हुआ था, वही इनको मिला था सेंटर। तो धीरे धीरे जब ये काम करने के दौरान एज अ ब्यूरोक्रेट ये धीरे धीरे ट्राइबल स्टडीज़ की तरफ इनका रुझान होते चला गया और धीरे धीरे ये <clears throat> anthropology के वर्ल्ड में आगे बढ़ते चले गए। और इन्होंने जो पीएचडी किया वो बिरसा मुंडा पे किया, ठीक है, बिरसा मुंडा पे इनकी पीएचडी हुई। और इतना देखिए कि बिरसा मुंडा पे पीएचडी करने के दौरान इन्होंने जो मुंडा की भाषा है, मुंडास की, मुंडा ट्राइब है ना, उनकी जो भाषा है मुंडारी, इन्होंने इसको भी लर्न कर लिया। सोचिए ये कितनी बड़ी बात है। उसी तरह जो मैंने मैं इससे पहले बता रही थी कि ये मुंडा के पहले ये हो ट्राइब्स के सबसे पहले कांटेक्ट में आए थे, तो इन्होंने हो जाति की भी भाषा सीख ली थी। तो हो जाति की language, English language, Hindi language, Mundari language, जो जो मतलब ट्राइब्स की भाषा बहुत कम लोग सुन सीखते हैं, इन्होंने वो सारी भाषाएं सीख करके तब उन पे स्टडी करना शुरू किया। उसके बाद से जो के एस जो kss है, मतलब kumar Suresh Singh को मैंने शॉर्ट में लिखा है, इनकी बुक आती है एक dust storm and the hanging mist, a study of Birsa Munda and his movement in Chota Nagpur 1874 to 1901। 1874 से 1901 के बीच में जो बिरसा मुंडा का आंदोलन चला उस पे ये इनकी किताब है जो कि पब्लिश हुई है 1966 में, ठीक है। इसी को मैंने यहाँ पर हिंदी में भी लिख दिया है।
आगे देखते हैं कि he was the director general of the anthropological survey of India. आपने नाम सुना हुआ है ना एएसआई का, एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, उसके ये डायरेक्टर जनरल भी रहे। He was actively involve with the people of India project that was launched in 1985। 1985 में एक प्रोजेक्ट आता है सरकार की तरफ से, people of India प्रोजेक्ट, जिसमें ये बहुत एक्टिवली इन्वॉल्व होते हैं। इन्होंने बहुत सारी किताबों पे, आर्टिकल्स पे, बहुत सारे रिसर्च प्रोजेक्ट्स पे काम किया है। इन्हें बहुत सारे फेलोशिप भी मिले, जिसमें Jawaharlal Nehru fellow, fellow of Indian Institute of Advance Studies जो शिमला में है उसके fellow, post doctoral fellow at Chicago University, senior fellow of the Indian Council of Social Science Research. इतनी जगह, इससे भी कई जगह, इससे भी कहीं ज़्यादा इन्हें फेलोशिप मिली हुई है, फेलो रहे, रिसर्च फेलो। मैंने तो बहुत ज़्यादा जो रिनाउंड रहे उनका नाम मैंने लिया है। He also held the Rajiv Gandhi chair at the North Eastern Hill University at Shillong. Shillong में एक यूनिवर्सिटी है नेहरू, आप नाम सुने होंगे, नॉर्थ ईस्टर्न हिल यूनिवर्सिटी, इसको नेहरू बोलते हैं। वहाँ पर ये राजीव गांधी चेयर के के भी आ, मतलब राजीव गांधी चेयर के भी ये चेयरमैन रह चुके हैं। He was a national fellow of the Indian Council for Historical Research. Indian Council for Historical Research है, उसके भी ये नेशनल फेलो रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा ये एकेडमिक रहे हैं। मेरा लाइफ स्केच बताने का रीज़न यही रहता है कि आप इनके एकेडमिक कैरेक्टरिस्टिक्स को देख सकें। क्वेश्चंस अब कहाँ से आ सकते हैं? क्वेश्चंस आ सकते हैं, थोड़ा थोड़े बहुत हो सकता है इनके लाइफ स्केच के बारे में पूछ दे, थोड़े बहुत। ज़्यादातर क्वेश्चंस इनके बुक से रिलेटेड आ सकता है, तो मैंने बुक की लिस्ट बताई कि ये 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 इनकी बुक्स हैं। अब क्वेश्चन आ सकता है इनके एकेडमिक वर्क को लेकर के, ठीक है। अब मैं यहाँ से जो मेन कंट्रीब्यूशन रहा है kumar Suresh Singh का, उसमें इन्होंने क्या काम किया, ठीक है, वो मैं बताऊंगी, जो कि क्वेश्चंस जहां से बन सकते हैं। तो चलिए पहला मैं लेती हूँ कि एक एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया मैं बताई हूँ, जो कि जिसके ये एक्ट डायरेक्टर जनरल भी रह चुके हैं। तो anthropological survey of India undertook two projects on Ramkatha and Mahabharat in the tribal and folk areas. Folk areas में और ट्राइबल एरियाज में ASI anthropological survey of India, archaeological survey of India ने की नहीं मैं बात कर रही हूँ, एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात कर रही हूँ। उसने दो प्रोजेक्ट स्टार्ट किए, किस किस के बारे में? राम कथा के बारे में और महाभारत के बारे में, ठीक है। ये क्या है? राम कथा और महाभारत हमारे एपिक्स हैं, धर्म ग्रंथ हैं।
अगर माना जाए तो जो सोशल थॉट होते हैं ना, उनका इमरजेंस फोकलोर्स, फोक टेल्स, इन सारी चीज़ों से होता है। लोक गाथाओं में, लोक कथाओं में, लोक नृत्यों में, लोक गीतों में अगर हमें उस काल के समाज को समझना है तो हमें इन लोक गीतों, लोक कथाओं, लोक नृत्यों, इन सबको उठाना पड़ेगा, ठीक है, और उसमें स्टडी करनी शुरू की करनी पड़ेगी कि आखिर तत्कालीन समाज क्या रहा होगा, ठीक है। तो अब एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया सोचता है कि मुझे राम कथा और महाभारत पे काम करना है कि आखिर ट्राइबल सोसाइटीज़ में और फोक सोसाइटीज़ में राम कथा और महाभारत किस रूप में प्रचलित हुए, हुए और किस रूप में प्रचलित होते चले आए। इसका study anthropological survey of India ने अपने प्रोजेक्ट में सोचा, ठीक है। महाभारत से जुड़े बहुत सारे सेमिनार्स हुए, Indian Institute of Advance Studies के साथ मिलकर के और भी बड़े इंस्टीट्यूशन के साथ मिलकर के बहुत सारे सेमिनार्स हुए। उन सेमिनार्स में बहुत सारे पेपर आए। जैसे जब भी सेमिनार होता है ना, अभी आप लोग तो छोटे बच्चे हैं, जब भी सेमिनार होता है सब लोग अपने अपने पेपर प्रेजेंट्स करते हैं। पेपर प्रेजेंट कैसे करेंगे? अपने स्टडीज़ के बिहाफ पे। सब अपने अपने स्टडीज़ के बिहाफ पे लिखते हैं और पेपर प्रेजेंट करते हैं। तो इन सेमिनार्स में बहुत सारे स्कॉलर्स, बड़े-बड़े स्कॉलर्स ने अपने पेपर प्रेजेंट किए और उनमें से टॉप 25 पेपर्स को सेलेक्ट किया गया और एक बुक लिखी गई। उस बुक का नाम था the Mahabharata in the tribal and folk tradition of India, कि भारत के जो लोक परंपरा है और जनजातीय समाज है उनमें महाभारत की क्या स्थिति पाई गई, ठीक है। और इस बुक को एडिट किया kumar Suresh Singh ने। तो सोचिए कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और ये बुक आती है 1993 में। इस बुक में basically presented an overview of folk and tribal versions of Mahabharata, कि महाभारत का आखिर ट्राइबल और फोक वर्जन्स क्या है। देखिए, हर व्यक्ति हर चीज़ को अपने अपनी तरह से एनालिसिस करता है, है ना। हमारे जो धर्म ग्रंथ है ये धीरे धीरे अब साइंटिफिक बेसिस पे हम प्रमाणित कर रहे हैं, फिर भी इमेजिनरी है अभी ना, उनको वो आज हजारों साल पहले ये घटनाएं घटी और आज तक हमारी संस्कृति में प्रवाहित होकर के आ रही हैं। कैसे आ रही हैं? इन लोकगीतों के माध्यम से, इन जनजातीय समाज के माध्यम से। तो उसमें टटोलने का प्रयास किया गया कि आखिर आखिर लोकगीतों में और जनजातीय समाज में ये किस तरह से स्थापित है, महाभारत और राम कथा किस तरह से स्थापित है।
उस पर काम किया इन्होंने। और इन्होंने कुछ मुंडास के सॉन्ग को भी कलेक्ट किया जो मुंडा जनजाति गाती है, ठीक है। और वो उन सॉन्ग में महाभारत काल और लॉर्ड कृष्णा, कृष्ण भगवान का उल्लेख मिलता है उन गानों में। तो उन गानों का भी, मुंडा जनजाति के गानों का भी संकलन kumar Suresh Singh ने किया है। मतलब प्रणाम है kumar Suresh Singh को कि इतना, इतनी मेहनत इन्होंने की है, इतने हमारे फोक ट्रेडिशंस को उठा उठा करके चीज़ों को सामने लाया है, है ना। इनको पढ़ने लायक है, डिटेल में पढ़ने लायक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर हम इनका एकेडमिक कंट्रीब्यूशन देखेंगे तो एक किताब आती है, आ, आती है tribal ethnography customary law and change. This is also an edited book. ये भी एक एडिटेड बुक है। मैंने कई बार आपको पहले वीडियोस में बताया कि एडिटेड बुक क्या होती है, जिसमें कई स्कॉलर्स के लेख को हम प्रकाशित करते हैं। ये book basically tribal customary law पे है। कस्टम्स मतलब ट्राइबल्स की जो प्रथाएं हैं, उनकी विधियां क्या हैं, उनकी विधि क्या है, उनके लॉ क्या है। वो हिंदू लॉ से अलग चलती है, मुस्लिम लॉ से अलग चलती हैं। ट्राइबल्स के कस्टमरी लॉ अलग होते हैं। Mainly a systematic study of the tribal customary law was undertaken by ASI. Anthropological Survey of India ने कस्टमरी लॉ पे भी एक डिटेल स्टडी किया, ठीक है। और ये काम किसने किया? kumar Suresh Singh अगेन इन्होंने किया और इन्होंने एक बुक प्रकाशित की, tribal ethnography customary law and change. और इस किताब में he was basically discussed the way by which the tribal societies can maintain their solidarity and social and settle dispute. किस तरह से जनजातीय समाज अपने समाज में एकता बनाए रखते हैं, सामाजिक एक जुड़ाव बनाए रखते हैं और उनके बीच अगर कोई विद्रोह होता है, कोई संघर्ष होता है तो उसको कैसे सॉल्व करते हैं, इस किताब में पूरे ट्राइबल्स के कस्टमरी लॉ एक्सप्लेन किए गए हैं, ठीक है। अगर आप एंथ्रोपोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप डेफिनेटली पढ़ सकते हैं इन किताबों को। तो ये सब चीज़ें एग्जाम में kumar Suresh Singh की पूछी जा सकती है। नेक्स्ट जो इनका वर्क है, अगेन एक एडिटेड बुक है, economics of the tribe and their transformation, कि जनजातियों की आर्थिक स्थिति, आ, मतलब उनके इकोनॉमिक सिस्टम को एक्सप्लेन किया गया है। अभी ऊपर वाले में क्या था, कस्टमरी लॉ को एक्सप्लेन किया गया था, यहाँ पर उनके इकोनॉमिक सिस्टम को एक्सप्लेन किया गया और, और उनके इकोनॉमी में क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है, ये एक्सप्लेन करने की इस किताब में कोशिश की गई है।
मैं पढ़ती हूँ कि this book discuss the major process of transformation of the economy of the tribes within the context of the development of national economy. कि जब राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था का निर्माण हुआ, जब बार्टर एक्सचेंज सिस्टम के जगह पे मोनेटाइजेशन आया, मॉनिटरी इन्वॉल्व हुई, तब एक नेशनल इकोनॉमी में चेंज आया और इस नेशनल इकोनॉमी से ट्राइबल इकोनॉमी पे क्या इफेक्ट पड़ा, ठीक है, इस पे यहाँ पर डिस्कशन है। और इन्होंने बताया कि <clears throat> धीरे धीरे जो ये ट्राइब्स थे वो फूड गैदरिंग इकोनॉमिक सिस्टम से फूड प्रोडक्शन स्टेज पे आते चले गए। पहले क्या था, पहले जनजातियों को क्या था, अगर उनकी इकोनॉमी देखी जाए तो क्या थी, उनकी इकोनॉमी थी कि वो फूड गैदरिंग करते थे, यहाँ जाते थे वहाँ से खाना इकट्ठा करते थे, वहाँ जाते थे वहाँ से खाना इकट्ठे करते थे, फूड गैदरिंग का काम करते थे। पर how they change their economy system from food gathering to food production, कैसे वो फूड गैदरिंग से फूड प्रोडक्शन की तरफ धीरे धीरे मूव किए, उस पर ये पूरी किताब में काम है। और बेसिकली उन्होंने तीन रीज़न बताया कि why their economy has been changing. उस पर उन्होंने तीन रीज़न बताया। Pressure of the population, this is obviously obvious phenomena कि जनसंख्या का दबाव हर कुछ बदल दे रहा है ना, बदल दे रहा है ना, तो pressure of the population. Second reason उन्होंने बताया कि जो कल्चरल कॉन्टैक्ट हो रहे हैं, ठीक है, पहले कल्चरल कॉन्टैक्ट नहीं था। ट्राइब का जब हम कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं तो ट्राइब के कॉन्सेप्ट में सबसे पहले कहते हैं कि they are geographically alienated, वो भौगोलिक रूप से अलग रहते हैं किससे, मेन पॉपुलेशन से। तो अब धीरे धीरे ये कंसेप्ट खत्म हो रहा है। अब ट्राइब्स और नॉन ट्राइब्स के बीच में आपस में एक समायोजन होते जा रहा है, एक मिलते जो जा रहे हैं, और इसकी वजह से कल्चरल कांटेक्ट हो रहा है। नॉन ट्राइबल्स पे ट्राइबल का इफेक्ट पड़ रहा है, ट्राइबल्स पे नॉन ट्राइबल्स का इफेक्ट पड़ रहा है। तो दूसरा रीजन चेंजेस का क्या है, मतलब जो इकोनॉमी चेंज हो रही है उसका सेकंड रीजन क्या है कि कल्चरल कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं। ट्राइबल जो है वो नॉन ट्राइबल्स के जो टेक्निक्स हैं, कल्टीवेटिंग टेक्निक्स, मतलब कैसे प्रोडक्शन करना है, कैसे खेती करनी है, जो कल्टीवेटिंग टेक्निक्स है उन्हें अडॉप्ट कर रहे हैं। And the third reason is क्या बताया कि जो फॉरेस्ट एरिया का रिजर्वेशन होते गया, मतलब फॉरेस्ट एरिया जो थे वो ट्राइब्स के ही आ, पास थे। ट्राइब्स को पूरा राइट था कि वो फॉरेस्ट में रहते थे, वहीं पे अपना प्रोडक्शन करते थे, उनकी पूरी जीविका जंगलों से ही तो चलती थी। पर जब धीरे धीरे लॉज बने तो उन लॉज में क्या हुआ ना कि अब ये फॉरेस्ट का जो एक्सप्लॉयटेशन होगा that is only for the commercial use, सिर्फ कॉमर्शियल यूज के लिए ये जंगलों का एक्सप्लॉयटेशन होगा, अदरवाइज इवन ट्राइब्स भी फॉरेस्ट का एक्सप्लॉयटेशन नहीं करेंगे। जब से हम लोग इन्वायरमेंट कंसर्न हुए, तब से ये बात हुई। तो इस पॉलिसी ने भी जो उनके इकोनॉमी में चेंज कर दिया, क्योंकि अब वो फूड गैदरिंग नहीं कर सकते थे, अब वो जंगलों को काट नहीं सकते थे अपनी इच्छा से, तो अब धीरे धीरे वो प्रोडक्शन की तरफ आगे बढ़ने लगे। इस किताब में बेसिकली ये चीज़ें एक्सप्लेन है। नेक्स्ट जो है वो यहाँ पर ये कुछ नहीं, आप इसको कट कर दीजिएगा। नेक्स्ट जो मैंने ऑलरेडी इससे पहले बुक बताई है डस्ट स्टॉर्म वाली, जो इससे पहले मैंने स्टार्टिंग में बताई थी, जो कि बिरसा मुंडा के मूवमेंट पे है। तो with the advent of colonialism there is change in the agrarian structure of Adivasi society. जैसे जैसे हमारे यहाँ उपनिवेशवाद आता गया, मतलब ब्रिटिशर्स आए, राज किए हमारे यहाँ, तो धीरे धीरे जो ट्राइब्स के एग्रीकल्चरल सिस्टम थे, जो कृषि व्यवस्था थी, उसमें भी बदलाव आने लगा। इन्होंने इस किताब में ये भी एक्स, एक्सप्लेन करने की कोशिश की है कि किस तरह से जमींदार जो थे वो एक्सप्लॉयटेशन करते थे, ठीक है, और वुमेन के पार्टिसिपेशन को, को भी इन्होंने बहुत एलोबोरेट तरीके से इस किताब में समझाया है। इस किताब में ये भी समझाया है कि जो मुंडा रेबिलियन हुआ, ठीक है, जो मुंडाओं का, बिरसा मुंडा का जो रिबिलियन हुआ, ये हम कहते हैं कि बिरसा, बिरसा मुंडा का रिबिलियन हुआ, पर उसमें और भी जन, जनजाति मिलती चली गई। जैसे in this book he showed that Munda rebellion was was much beyond the label. जो लेबल लगा हुआ था कि this movement is only belong to the Munda, उससे कहीं ऊपर था ये आंदोलन। क्यों आंदोलन था? क्योंकि इसमें और भी जनजाति और भी आदिवासी जैसे कोल, वो भी शामिल थे, मार्जिनल पीपल भी शामिल थे। मार्जिनल पीपल मतलब कि वो बाउंड्री पे रहने वाले लोग, जैसे इधर ट्राइबल पॉपुलेशन है और इधर नॉन ट्राइबल पॉपुलेशन है, तो मार्जिनल पे, सॉरी, मार्जिनल पे रहने वाले लोग भी इस आंदोलन में शामिल हुए, और जो नॉन ट्राइबल्स थे वो भी बिरसा आंदोलन में शामिल हुए। तो इन्होंने बिरसा मूवमेंट को में ये भी बताने का प्रयास किया है कि जो लेबल लगा हुआ है ना बिरसा मुंडा के आंदोलन में कि ये आंदोलन सिर्फ मुंडास का है, it is not much at all, ऐसा नहीं है। Other Adivasis and non tribals peoples were also participated in that movement. इन्होंने ये बताने की कोशिश की है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम कि इन्होंने एक और किताब लिखी इंडियन फेमाइन। मैंने बताया था कि जो फेमाइन आया था इंडिया में, उस पर इन्होंने आ, काम किया है, और मुंडारिका, मुंडारिका का इंसाइक्लोपीडिया भी इन्होंने पब्लिश किया है, the publication of the encyclopedia Mundarica, ठीक है।
नेक्स्ट इनका जो काम है वो एक है, इनका एक पेपर है, ठीक है, एक इन्होंने रिसर्च पेपर लिखा, the tribals and the 1857 uprising. 1857 में ट्राइबल्स का क्या अपराइजिंग रहा, ठीक है। इसमें इस किताब, ये किताब 1998 में आती है, इसमें इन्होंने फोकस किया कि complexity, complexities of tribal protest, कि आखिर जो जनजातियों का प्रोटेस्ट था उसमें क्या-क्या जटिलताएं थी, उसको इन्होंने एक्सप्लेन किया है। K S Singh had examined the forms of tribal protest. Tribal protest के क्या-क्या फॉर्म्स थे, क्या-क्या प्रकार थे, किन-किन तरह से ट्राइबल प्रोटेस्ट होते थे, कहाँ पर, छोटा नागपुर रीजन में और सेंट्रल और वेस्टर्न इंडिया में, उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। And he also emphasize the diverse form of tribal protest. Tribal protest के जितने भी प्रकार वो देख पाए अपने अध्ययन में, इन सब को उन्होंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की है इस वाले रिसर्च पेपर में, the tribal and the 1857 uprising, ठीक है। आगे इनके कंट्रीब्यूशन को देखते हैं हम। आगे एक इनका कंट्रीब्यूशन है Kumar Suresh Singh books on Birsa Munda and his movement has gone into 6 edition. ये जो किताब आई पूरा बिरसा मुंडा के, ये 6 एडिशन में ये किताब आती है। This book is translated in different languages. इस किताब को बहुत बहुत भाषाओं में ट्रांसलेट किया गया है। इवन जो महाश्वेता देवी, आप लोगों ने नाम सुना होगा, महाश्वेता देवी का एक नॉवल है अ-, अरण्यर आंदोलन, ठीक है, अरण्यर आंदोलन, उन्होंने अपने नॉवल लिखते समय इनके किताब का बहुत सपोर्ट लिया। ही एडॉप्ट, और साथ में इनकी जो मेथोडोलॉजी थी, किसकी, kumar Suresh Singh की जो मेथोडोलॉजी थी वो हिस्टोरिकल रिसर्च और एंथ्रोपोलॉजिकल फील्ड वर्क दोनों पे बेस्ड थी। क्यों? एक तो ये हिस्ट्री के स्टूडेंट थे तो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव तो इनका हावी रहेगा ही रहेगा, इतिहास को खंगालना, क्योंकि अब बिरसा मुंडा का आंदोलन पे लिखना इनको, तो ये बिरसा मुंडा का के इतिहास को, उनके आंदोलन को तो देखेंगे, हिस्टोरिकल रिसर्च था। दूसरा एंथ्रोपोलॉजिकल फील्ड वर्क, इन्होंने फील्ड वर्क भी किया, मतलब ये मुंडास के बीच में गए, उनकी जो गीत संगीत थे उनको इन्होंने लिया, उस पे काम किया। तो इनकी जो मेथोडोलॉजी थी, इनकी जो पद्धति थी काम करने की, historical research as well as anthropological field work की थी। तो ये सब आप याद रखिएगा। अब जो मैं रट रही थी कि एक people of India प्रोजेक्ट जो लाया, जिसमें इनका बहुत, इनकी अहम भूमिका थी, उसके बारे में एक, ये एक यूनिक प्रोजेक्ट था। चलिए हम लोग अब इस प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ते हैं। पता है जब मैंने पढ़ा ना इसे तो मुझे मतलब इतना सरप्राइज्ड हुई मैं कि इतने बड़े लेवल पे भी काम होता है और होना चाहिए भी। तो न, मतलब आदमी बहुत, इंसान वो बहुत लकी होता है जो ऐसे प्रोजेक्ट में पार्टिसिपेशन करता है। ईश्वर हम लोग को भी कभी मौका दे <coughs> ऐसे काम करने में। तो people of India का ये जो प्रोजेक्ट है, अब इस प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ते हैं कि k s Singh को, kumar Suresh Singh को इसी के लिए सबसे ज़्यादा जाना जाता है। मतलब ही will be remembered, इनको याद किया जाता है क्योंकि इन्होंने इस बड़े प्रोजेक्ट को बहुत सक्सेसफुली लॉन्च कर दिया, कंप्लीट कर दिया इस बहुत बड़े प्रोजेक्ट को। It is not an easy task, बिल्कुल इजी टास्क नहीं था। जब मैं अभी पढ़ाऊंगी तो आप समझिएगा कि इतने बड़े टास्क को सक्सेसफुली कंप्लीट किया, इसीलिए इनको सबसे ज़्यादा याद किया जाता है। एग्जाम में इस पे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। k s Singh है तो डायरेक्ट k s Singh पे ना करके people of India project पे भी आ सकता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है। ये जो आ, काम हुआ ये 43 वॉल्यूम्स वर्क था। सोचिए तिरालीस वॉल्यूम में ये किताब आ, आती है। और किताब क्या, ये प्रोजेक्ट है वो उस रिटन फॉर्म में आता है, जिसमें से पूरे देश के कल्चरल, बायोलॉजिकल और लिंग्विस्टिक डायमेंशंस को शामिल किया गया। देश के सांस्कृतिक आधारों को, जैविक आधारों को और भाषाई आधारों को शामिल किया गया। कैसे शामिल किया गया कि इस पूरे प्रोजेक्ट में 4694 कम्युनिटीज आइडेंटिफाई किया गया। देखा गया कि भारत में कुल 4694 समुदाय हैं, मतलब पूरे भारत का अध्ययन कर लिया गया और देखा गया कि कुल छोटे छोटे बड़े छोटे छोटे बड़े कुल 4694 समुदाय हैं ऑल ओवर द कंट्री. और पूरे को डॉक्यूमेंट किया गया है। हर समुदाय, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो, सबको डॉक्यूमेंट किया गया। तभी तो तिरालीस वॉल्यूम में ये किताब निकली है, है ना। तो डॉक्यूमेंट किया गया, मतलब उनके सॉरी उनके कल्चरल बैकग्राउंड को लिया गया, उनके इकोनॉमी को लिया गया। देखिए लिखा गया है क्या क्या चीज़ें की गई हैं। ये highlighted the basic economy and silent cultural features of each community. हर समुदाय के कल्चरल फीचर्स को लिया गया और उनके इकोनॉमी को लिया गया कि किस तरह से वो समुदाय की क्या इकोनॉमी है, क्या उनका कल्चरल फीचर है, ये सारी चीज़ों को लिया गया। मतलब 4694 कम्युनिटीज़ को आइडेंटिफाई किया गया, जिसमें कहाँ कुल 4513 गांव में, मतलब भारत के 4513 गांवों में से और 941 शहरों और कस्बों को मिला करके और 438 डिस्ट्रिक्ट में जो रहते हैं, मतलब कुल भारत के 438 जिले में, भारत में कितने जिले हैं? 4338। उसके बाद अब और नए जिले बन गए हैं, उनमें कुल 4513 गांव और 941 शहर और कस्बे, इन सभी को मिलाकर के कुल 4694 समुदायों का पता लगाया गया। ठीक है, समझ में आया आप लोग को? जिसमें 470 स्कॉलर्स इन्वॉल्व थे। मतलब ये जो सर्वे हुआ, ये जो प्रोजेक्ट हुआ, इसमें 470 स्कॉलर्स ने अपना पार्टिसिपेशन दिया। और इस प्रोजेक्ट को करने के लिए उनको ट्रेनिंग की भी तो ज़रूरत थी स्कॉलर्स को, उसके लिए लगभग 120 वर्कशॉप्स हुए। ठीक है, उस डिस्कशंस हुए, राउंड ऑफ डिस्कशंस हुए, वर्कशॉप हुए, ताकि उनको ट्रेंड किया जाए कि आप जाएंगे तो कम्युनिटी में क्या-क्या पता करके आएंगे। टोटल 27 इंस्टीट्यूशन इसमें इन्वॉल्व थे, जिसमें कि एएसआई भी था। एएसआई इस प्रोजेक्ट को गवर्न कर रहा था, एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को। और इस जब पूरे आप 43 वॉल्यूम्स देखेंगे ना people of India की, अगर आप किसी लाइब्रेरी से जुड़े हुए हैं तो ज़रूर तलाशिएगा वहाँ पर ये है कि नहीं, नहीं तो आप अपने कॉलेज, अपने लाइब्रेरी, अपने यूनिवर्सिटीज़ को एक लेटर लिखिएगा कि ये पूरे people of India के 43 वॉल्यूम्स को मंगवाया जाए। मैं भी चेक करूँगी कि मेरे लाइब्रेरी में है कि नहीं है, तो ये आ करके उसमें फिर हम भारत के हर कम्युनिटी के बारे में पढ़ सकते हैं, है ना। वो सिंपल लिखा गया नहीं है, उसमें फोटोग्राफ्स भी डाले गए हैं। मतलब कुल जब चार हज़ार, ये छः सौ जो मैंने बताया है, छः सौ चौरानवे कम्युनिटीज़ का जब स्टडी हुआ तो लगभग उनके फ़ोटो भी खींचे गए और उस पूरे किताब में 43 वॉल्यूम में आप इक्कीस हज़ार तीन सौ बासठ, twenty one thousand three hundred sixty two photos देखेंगे, फोटोग्राफ्स देखेंगे, जो कि 2548 समुदायों से बिलोंग करती है। ठीक है, तो मतलब विजुअल डॉक्यूमेंटेशन आपको दिखेगा, आपको मतलब फोटोग्राफ्स भी वो सारे दिखेंगे। तो ये था पूरा people of India प्रोजेक्ट। ये जो मैंने नोट्स बनाया है वो इन सोर्सेस को लेकर के बनाया है। तो k s Singh का इतना डिटेल इतने में से ही एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, मेरे ख्याल से कि इतना सफिशिएंट है। तो आप बहुत अच्छे से पढ़िएगा और इतने में से k s Singh के बारे में ज़रूर पूछ दिया जाएगा। इसके अलावा मुझे नहीं लगता है कि कुछ और भी इनके बारे में पूछा जाएगा। ऐसे तो बहुत वर्क है, पर बीइंग अ थिंकर हमें जानना है कि इनका क्या-क्या काम है, तो it is more than sufficient. तो आप सभी को आज के वीडियो के लिए देखने के लिए thank you. Share करते रहिए, कमेंट्स करते रहिए। आज थोड़ा सा जुकाम का प्रॉब्लम है मुझे, तो हो सकता है आवाज़ बहुत क्लियर ना हो, गला मेरा एकदम चोक हुआ है, कोशिश बहुत लेट हो रहा था वीडियो, इस वजह से आज डालना ही डालना था। और ना बहुत टाइम लगता है ये वीडियो बनाने में, बहुत, क्यों वीडियो बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, टाइम लगता है कि ये मैटर कलेक्ट करने में, है ना। k s Singh का मैटर कलेक्ट करने में मुझे बहुत टाइम लगा, टाइम लगता है, करती हूँ, बहुत सारे मैटर इकट्ठे हो जाते हैं, फिर छांटती हूँ, छांट के लिखना पड़ता है, तो बहुत टाइम लगता है। तो प्लीज़ आप जैसे पेशेंटली वेट करते हैं, वेट करते रहिएगा। मैं ऐसे ही यूनिक यूनिक टॉपिक पे आप लोगों को sociology के जितने अपग्रेड नॉलेज है कोशिश करूँगी कि मैं आपको प्रोवाइड करते रहूँ। और बहुत डिमांड आ रही है राजस्थान असिस्टेंट प्रोफेसरशिप के एग्ज़ाम को लेते हुए, तो ऑलमोस्ट मैंने जो रेयर थिंकर्स थे जो आपको अवेलेबल नहीं हो रहा था, ऑलमोस्ट मैंने सब पे बना दिया। अभी मीरा कौशाम्बी और एस एल दोषी बाकी हैं, तो अब अगला वीडियो उन्हीं पे आएगा। Till then bye bye, take care, पढ़ते रहिए और खूब मस्त रहिए।